आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर 3। बुक का नाम है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट। ये चैप्टर 3 का नाम है the midnight visitor. Midnight visitor का मतलब ये नहीं, मिडनाइट विजिटर क्या होता है जनरली, या तो घोस्ट होंगे या फिर आपका बहुत बुरा सपना होगा या फिर कोई चोर उचक्का होगा, पर यहाँ पे वो बात नहीं है। मिडनाइट विजिटर है कि कोई लेट our में मिलने वाला आता है। ये कहानी एक सीक्रेट एजेंट की है और उसको कोई मिलने वाला है जो जाता है और दो सीक्रेट एजेंट आपस में इंटरेक्शन में आते हैं और किस तरह एक एजेंट दूसरे एजेंट को चकमा दे आता है, मतलब मात देता है अपनी बुद्धि से। सो ये कहानी है, बहुत बढ़िया नहीं है, मुझे नहीं क्लियर कि वो स्टूडेंट को पढ़ाया जाना क्यों इतना ज़रूरी है, पर cbse के क्लास में है तो पढ़ लेते हैं। Now we start with the chapter the midnight visitor. ठीक है। Ausable did not fit any description of a secret agent Fowler had ever read. अब यहाँ Ausable एक सीक्रेट एजेंट है और फॉलर एक राइटर है। फॉलर उन Ausable से मिलने जाता है या उससे अपॉइंटमेंट ले रखा है। फॉलर का सोचना है Ausable से मिलके कि ये किसी भी एंगल से सीक्रेट एजेंट तो लग ही नहीं रहा। आज तक जो फॉलर ने सीक्रेट एजेंट देखा था या जो उसके इमेजिन थे उसके हिसाब से फॉलर किसी भी एंगल से सीक्रेट एजेंट नहीं लग रहा। तो वो उनका कहना था कि <clears throat> he did not fit any description of secret agent I ever met, I ever read anywhere. Now, following him down the musty corridor of the colony, gloomy French hotel where Ausable had a room, Fowler felt let down. उसके पीछे पीछे, उस Ausable के पीछे पीछे ये फॉलर होटल जाता है, जो एक फ्रेंच होटल है, एक बड़ा सा उदास सा अजीब सा, और जहाँ पे उसने 6th floor पे एक रूम ले रखा है। उसके पीछे और वो कॉरिडोर जो है, जो पैसेज जिसके होके वो गुजरता है, काफ़ी ही मस्टी अजीब सी दुर्गंध फैलाने वाले, जैसे बासी जो स्मेल है उस टाइप का स्मेल है उसमें। तो फॉलर को बड़ा जैसे let down, मतलब एक सर महसूस करना, जैसे लग रहा है कहाँ आ गया हम, इस टाइप से फॉलर उसके पीछे पीछे जा रहा है। It was a small room, ये कमरा बहुत छोटा था। On the 6th and top floor, सबसे ऊपर 6th floor पे है कमरा। And scarcely a setting for a romantic adventure, मतलब ये है कि मुश्किल से ही ढंग से सजा हुआ है। रोमांटिक एडवेंचर मतलब आपको पसंद आए इस टाइप की कोई सजावट कमरे में नहीं है जिसकी आप प्रशंसा कर पाए।
Ausable was for one thing fat, very fat. पर एक चीज़ था Ausable में, मोटा था, बहुत मोटा। And then there was his accent, और फिर ऊपर से उनकी वो एसेंट, एसेंट होती है एक बोली जो जहाँ का होता है उस एरिया का एक टोन आता है उस पर बोलने का, किसी क्षेत्र के आदमी का आपको दिख जाएगा कि वो कहाँ का रहने वाला है, चाहे वो कोई भी भाषा बोलता हो, तो वो एसेंट इनका था। Though he spoke French and German passably, यद्यपि वो फ्रेंच और जर्मन काम चलाओ बोल लेते थे, he had never altogether lost the American accent, पर कभी भी अमेरिकन एसेंट जो है इनका अंदर से वो टोन, वो कभी नहीं ये बोले। He had bought to Paris from Boston 20 years ago, और ये एसेंट वो बोस्टन से लेके आए थे 20 साल पहले Paris. Now you are disappointed, Ausable said wheezily over his shoulder. So ये दोनों जब चल रहे हैं उसके कमरे की तरफ जा रहे हैं, तो रास्ते में Ausable जो सीक्रेट एजेंट है फॉलोअर से पूछता है कि आप तो मेरे से मिलकर काफ़ी निराश हुए होंगे। You are told that I was a secret agent, a spy dealing in espionage and danger. आपसे कहा गया था कि मैं एक जासूस हूँ, तो मैं जासूसी में डील करता हूँ, खतरों को डील करता हूँ, और आप आके मेरे से मिल रहे हैं। You should to meet me because you are a writer, young and romantic. आप इसलिए मुझसे मिल रहे हैं कि आप यंग हैं, रोमांटिक हैं और एक राइटर हैं, सो आप मेरे से मिलना चाहते हैं। You envisioned mysterious figures in the night, the crack of pistol, drugs in the wine. So आपने कल्पना की होगी कोई मिस्टीरियस रहस्यमयी चीज़ें होगी, कुछ पिस्टल के गोली सोली चलेंगे, कुछ वाइन में कोई ड्रग्स व्रग्स मिलाएगा, कुछ खून खराबा होगा, इस तरह की अगर कोई आप सीक्रेट जासूस से मिलने जा रहे हैं तो किसी स्टेप का आपके सोच में होगा। But instead you have spent a dull evening in a French music hall with a sloppy fat man who instead of leaving message slipped into his hand by dark eye beauties. पर इसके बदले में हुआ क्या आपके साथ? आप एक ऐसे आदमी, मेरे जैसे आदमी, Ausable अपने आप को थोड़ा सा वो कर रहा है, डिवैल्यू कर रहा है उनके नज़र में, कि आप मेरे जैसे आदमी से एक बोरिंग फ्रेंच म्यूजिक हॉल में मिलने आ रहे हैं, वो भी ऐसा शाम जहाँ पे कुछ नाच गाना या कोई फैंसी कुछ भी नहीं है, और एक ऐसा आदमी, मोटा आदमी और स्लॉपी मतलब ढीला ढाला, बिना ड्रेस का कपड़ा पहने हुए, और इनसे मेरे से अपॉइंटमेंट लेते हुए आप आते किसी ऐसे ऑफिस में जहाँ कोई रिसेप्शन होती बहुत सी सुंदर सी, उसको बड़े आराम से आप अपना विजिटिंग कार्ड देते, फिर वहाँ से मेरे लिए अपॉइंटमेंट लेते, फिर आके मेरे से मिलते, तो आपको भी एक जोश एक बना रहता है। इसके बजाय आपको क्या करना पड़ा, डायरेक्ट मेरे को आपने फ़ोन किया, मैंने आपको बुलाया और आप यहाँ पे आ गए। कितना बोरिंग आपका ये मेरे से मिलना रहा। सो ये Ausable फॉलर को कह रहा है, या फिर उसके मन टटोलने की कोशिश कर रहा है कि ये कितने में हैं।
So gets only a prosaic telephone call, making an appointment in his room. So आपने एक सामान्य सा टेलीफोन कॉल किया और मेरे से आपको अपॉइंटमेंट मिल गई और सीधे आके आप मेरे से मिलने आ गए। You have been bored, bore हो चुके हो गए आप really. The fat man chuckled to himself as he unlocked the door of his room and stood aside to let his frustrated guest enter. और इस तरह वो मुस्कुराया, अपने चकल मतलब होते हैं मन ही मन अपने मुस्कुराना, ये बोल के, और इतने में ही वो अपने कमरा पहुंचा। कमरा खोलता है और खोल के साइड हो जाता है ताकि गेस्ट को अंदर आने दिया जाए जो उनके साथ है। इसके बाद आता है you are disillusioned, Ausable told him. तो एजेंट उससे कहते हैं कि आपका मोह भंग हो गया होगा मेरे से, but take cheer my young friend, presently you will see a paper, a quite important paper. कहने पर मज़े में खुश रहो जाओ। अब आप जो देखोगे एक पेपर, और वो बहुत ही इम्पोर्टेंट पेपर है जो आपके मतलब की है, आप निराश नहीं होगे। इसके बाद की कहानी अब आगे चैप्टर में, अगले नेक्स्ट चैप्टर में। इस चैप्टर तक को समराइज़ कर लेते हैं आपके लिए। अभी तक आपने क्या समझा कि एक Ausable नाम का एक एजेंट है जो किसी भी एंगल से सीक्रेट एजेंट लगता नहीं है, जासूस जैसा नहीं लगता है, बिल्कुल ही ढीला ढाला, न कपड़े ढंग के पहनता है, न कोई ढंग का जगह पे रहता है, न कोई रिसेप्शन है, न कोई ऑफिस है, बस यूं ही रहता है। एक राइटर फॉलर करके हैं जो उनसे मिलने जाते हैं कि शायद कुछ मिल जाए लिखने के लिए कोई मसाला। सो वो उनसे जब मिलने जाते हैं तो उनको अपॉइंटमेंट भी बड़ी आसानी से मिलती है, उनको फ़ोन कॉल करते हैं, फ़ोन पे अपॉइंटमेंट मिल जाती है, मिलने चले जाते हैं। तो वो फॉलर थोड़ा सा निराश होता है ऐसे आदमियों से। फिर भी वो जब जाता है उनसे मिलने तो ये एक होटल में छठी मंजिल, टॉप मंजिल पे उसका एक छोटा सा कमरा है, कोई बढ़िया सजा हुआ भी नहीं है। रास्ते में ये सीक्रेट एजेंट को लगता है कि ये राइटर कुछ उदास उदास सा है, शायद वो जोश नहीं है, तो उनको एहसास हो गया कि ये जो उम्मीद लेके मेरे पास आया था कि एक सीक्रेट एजेंट से मिलने जा रहे हैं तो बहुत कुछ होगा, कोई गोली वगाली चलेगी, कुछ भूत बात होगा या वाइन ड्रग्स का कोई खेल होगा, कोई रहस्यमयी चीज़ें होंगी। सो तो उनको मिला नहीं, तो ये बड़े निराश होंगे। तो फॉलर के लिए गेस करते हैं Ausable सीक्रेट एजेंट कि ऐसा कुछ इनके साथ हुआ है, तो उनका मन भी टटोलने की कोशिश करते हैं। फिर बाद में आश्वासन देते हैं कि इतना निराश होने की चीज़ नहीं है, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पेपर मैं आपको दिखाने वाला हूँ जो बहुत ही आगे चल के बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब आते हैं नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं वो क्या है।
So a quite important paper for which several men and women have risked their lives come to me. कह रहे हैं ऐसा इंपॉर्टेंट पेपर है जिसके अनेकों मतलब महिलाएं और मर्द, मतलब औरत पुरुष मारे गए, अपने Life को गंवा दिए या रिस्क पे लिए, जोखिम उठाए, और वो पेपर मेरे पास आने वाला है। Some day soon that paper may will affect the course of history. बहुत ही जल्द कुछ दिनों में ये पेपर इतिहास में कुछ करने वाला, मतलब एक इतिहास रचने वाला है। In that thought is drama, isn't there, is there not? कह रहे हैं क्या ये सोच ही एक ड्रामाटिकली नहीं लग रहा, मतलब एक वो इतना इंपॉर्टेंट पेपर है कि इतिहास रचने वाला है, सो स्टेप करें। So as he spoke, Ausable closed the door behind him, then he switched on the light. और तब तक ये कमरे में पहुंच गया था, इनका जो विजिटर है फॉलर, वो भी अंदर आ गए थे। तो जनरली जैसे हम लोग कमरे में घुसते हैं तो पीछे से अपना दरवाज़ा वो फिर बंद कर देते हैं, तो उन्होंने डोर को बिहाइंड हिम क्लोज कर दिया और क्लोज करके लाइट स्विच ऑन किया है लाइट जलाने के लिए। And as the light came on, Fowler had his first authentic thrill of the day. और जैसे ही लाइट जली, ये जो फॉलर विजिटर हैं वो जो अनुमान करके आ रहे थे कि कुछ थ्रिल, रोमांच मिलेगा, सो उनके Life का पहला रोमांच उसके सामने नजर आया। वो क्या था? For half way across the room a small automatic pistol in his hand stood a man. ठीक रूम के बीच में एक ऑटोमेटिक छोटे से रिवॉल्वर के साथ एक आदमी खड़ा था, वो भी बंद दरवाजे के अंदर। सो ये थ्रिलर था फॉलर के लिए। Ausable blinked a few minute. जो दूसरा एजेंट है मोटा वाला आदमी, थोड़ी देर के लिए तो ऐसे ब्लिंक करते आप मतलब पलकें झपकते लगा कि ये क्या होगा। Max, he wheezed. अब वो अभी भी हाँफ रहा है मोटा आदमी, इतना अच्छे मंजिल चढ़ के आया तो अभी भी उसकी सांस तो फूली हुई है, तो फूलते हुए बोल रहा है कि Max, you gave me quite a start, तुमने तो मुझे चौंका ही दिया। I thought you were in Berlin, what are you doing here in my room? मैं तो सोच रहा था तू बर्लिन में है, मेरे कमरे में क्या कर रहा है यहाँ पे? Max was slender, a little less than tall, which features that suggested slightly the craftily pointed countenance of a fox. अब ये Max का वर्णन है उसका हुलिया के बारे में। स्लेंडर, दुबला पतला जैसे, बिल्कुल छरहरा जिसको कहते हैं, a little less than tall मतलब लंबा भी नहीं करेंगे कि लंबा है, with features that suggested slightly the crafty, feature जो है बिल्कुल क्राफ्टी जैसे सुडौल जिसको कहेंगे, बढ़िया बनावट, Pointed countenance of a fox. पर कॉन्टिनेंट्स मतलब होते हैं मुखमंडल, वो पॉइंटेड कैसे होता है ना, किसी का गोल होता है, किसी का लंबा होता है, किसी का पॉइंटेड होता है, तो थ्योरी से पता चलता है पॉइंटेड। और वो यहाँ पे उदाहरण दे रहे हैं एक फॉक्स की तरह, पॉइंट नुकीला टाइप का उनका कॉन्टिनेंट मुखमंडल है। There was about him, और यही है उसके बारे में सब कुछ। Aside from the gun nothing specially menacing. So उसके हाथ में वो गन जो है सिर्फ वो डरावना है, इसके अलावा उसके चेहरे में और कोई खतरनाक या डरावनापन नहीं है। सो ये है उसका लुक Max जो है। The report he murmured. अब ये Max जो है सो उससे पूछ रहा है कि वो report कहाँ है। The report that is being brought to you tonight concerning some new missiles. वो report जो आज तुम्हारे रात तुम्हारे यहाँ पास लाया जा रहा है और जो मिसाइल से संबंधित है। मिसाइल समझते हैं जो ऑटोमेटिक जो हथियार वगैरह होते हैं अपने आप चलने वाले। I thought I would take it from you, it will be safer in my hand than in yours. So मैं समझता हूँ कि ये मैं तुमसे ले लूँ क्योंकि ये तुम्हारे बजाय मेरे हाथ में ज़्यादा सुरक्षित हैं। मतलब ये Max भी दूसरा secret agent ही है। अब वो कोई ऐसी इम्पोर्टेंट पेपर है जिसकी शायद कोशिश दोनों ही कर रहे होंगे अपने एंगल में, इनके पास आ रहा है उनके पास नहीं आने वाला है, इसलिए वो चाहता है कि अब यहाँ से वो हाईजैक कर ले उस पेपर को। तो इस तरह ये दूसरा पेज ख़त्म होता है इस चैप्टर का। यहाँ का समराइज क्या हुआ? यहाँ का समराइज ये हुआ कि वो दोनों कमरे में पहुँच गए हैं, फॉलर एंड Ausable, और कमरे में जो ही पहुँचते हैं और कमरा बंद करके लाइट जलाते हैं तो पाते हैं कि बंद कमरे के बीचों बीच एक आदमी पिस्तौल लेके खड़ा उनका इंतज़ार कर रहा है। तो चौंक गया दोनों का दोनों और पूछता है Ausable कि तुम तो यहाँ नहीं हो, तुम तो कहीं बाहर होने चाहिए थे। तो दूसरा रिपोर्ट कर रहे हैं कि छोड़ो मैं कहाँ होना था, वो report कहाँ है जो तुम्हारे पास आने वाले हैं, मुझे वो report चाहिए क्योंकि ये report तुमसे तुम्हारे बजाय मेरे लिए सही जगह है, मेरे जगह पे उस report का सही जगह है। आते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो अब page third, Ausable moved to an arm chair and sat down heavily. So अपने एक आर्म चेयर के पास जाता है और मोटा आदमी जब बैठेगा तो हैवी ही बैठेगा, धड़ाम से बैठ गया। I am going to raise the devil with the management this time. और ये बोलते हुए कि इस बार मैनेजमेंट मतलब जो होटल का मालिक है जिससे उन्होंने किराए पे लिया है, उस ये कहते हुए कि इस बार मैं उससे पंगा लेने वाला हूँ, मतलब लड़ाई होने वाली मेरी। And you can bet on it, he said gloomily. बड़े ही गुस्से में या थोड़ा सा टाइट होके बोल रहा है कि तुम इस पर शर्त लगा लो, इस बार मैं छोड़ूंगा नहीं, मैनेजमेंट को जिससे उसने किराए पे लिया है। This is the second time in a month that somebody has got into my room through that nuisance of a balcony. ये कह रहे हैं कि ये महीने भर के अंदर दूसरा केस है कि कोई आदमी, वो नुइसेंस होता है चिढ़, एक बाधा, मतलब एक प्रॉब्लम, ये एक बालकोनी बन के रह गया कि बालकोनी से मेरे अंदर आदमी कोई घुस जाता है, और ये दूसरी बार है। और उस मैनेजमेंट को पहले बोला था तो उन्होंने बोला था कि इसको चेक कर देंगे। Fowler's eyes went to the single window of the room. और जब ये वो कह रहा था कि बालकोनी से कोई मेरे कमरे में घुस गया, कि फॉलर ने जब सुना तो उसका नज़र गया उस कमरे में एक ही छोटा सा खिड़की है, उस खिड़की पर ध्यान गया कि बालकोनी क्या इस खिड़की के आसपास है, उधर की बात कर रहा है। सो फॉलर उधर फोकस करते हैं। It was an ordinary window, बहुत ही ऑर्डिनरी विंडो है, against which now the night was pressing blackly. और उस खिड़की के पार बिल्कुल अंधेरा अंधेरा नाइट दिखता है। बालकोनी, Max सेड। अब ये जो दूसरा एजेंट है जिसके हाथ में पिस्तौल है वो चौंका। Balcony, Max said with a rising inflection. अब ये राइजिंग इन्फ्लेक्शन का मतलब होते हैं कि वो कहने का टोन जो था सो चौंकते हुए, बालकोनी मतलब ये बालकोनी से नहीं आया था, ये इनका सेंस है। सो नो अ पास की, मतलब मेरे पास तो मास्टर की है, मैं बालकोनी से नहीं हूँ। So I did not know about the balcony, मुझे तो बालकोनी का पता ही नहीं। So it might have saved me some trouble had I known, अगर मुझे पता होता तो मेरे कुछ प्रॉब्लम बच गए होते, फिर तो मैं उधर से ही आता। It is not my balcony, Ausable said with extreme irritation. सब बड़ा चिढ़ के बोला, अरे ये मेरा बालकोनी नहीं है। It belong to the next apartment, वो बगल वाले अपार्टमेंट का है। He glance explanatory at Fowler, और फिर वो ये उसको एक्सप्लेन करने लगा कि क्या कैसे है, और वो फॉलर को देख के कर रहा है Ausable, ना कि Max को कह रहा है। सो फॉलर को देख के कह रहा है, you see, मतलब आपको पता है, he said this room used to be part of a large unit. ये कमरा जो है एक बड़े यूनिट का एक पार्ट होता था, मतलब उसमें से एक कमरा था। And the next room through that door there, और जो नेक्स्ट कमरा है जो इस दरवाजे से होके जाता है, used to be the living room, वो लिविंग रूम था इसका। It had the balcony, और उसका एक बालकोनी था।
Which extends under my window now, और वो बालकनी मेरे खिड़की तक अब आता है। So you can get in on to it from the empty room two doors down, और तुम कोई भी वो दो दरवाज़ा क्रॉस करके उस बालकनी के थ्रू मेरे कमरे से मेरे कमरे आ सकते हो इधर कहीं भी। So and somebody did last month, और किसी ने ऐसा किया है पिछले महीने। So the management promised to block it off but they hadn't. और मैंने मैनेजमेंट को जब मैंने शिकायत किया था तो उसने वादा किया था कि इसको मैं बंद करवा दूंगा, पर अभी तक उसने नहीं किया। और आज फिर दूसरा केस है कि कोई इधर से पहुंच गया। Max glanced at Fowler, Max ने फॉलर जो ये राइटर मिलने गया है उस पर नज़र डाला। Who was standing stiffly not far from Ausable, जो Ausable के नज़दीक में ही खड़ा था, ज़्यादा दूर नहीं था। And waved the gun with a commanding gesture, please sit down. बंदूक से ही वैसे दिखा दिखा के चलिए बैठिए इनको बोला है। He said ऐसा, we have a wait of half an hour I think, यहाँ हमें आधा घंटा इंतजार करना पड़ सकता है या करना पड़ेगा, मुझे ऐसा लगता है। मतलब वो पेपर जो आने वाला है जब आएगा ये उनसे छीन लेंगे। तो इसलिए वो जो आदमी खड़ा है एक ही पिस्तौल पे दोनों को गन पॉइंट पे लेना है, तो चाहता है कि वो भी Ausable के पास आके बैठ जाए चुपचाप, आधा घंटा चुपचाप बैठा रहे। सो वो इशारे से कर रहा है। 31 minutes Ausable said moodily, वो ने बोला जब ये कि आधा घंटा बैठना है, तो Ausable उनको कहते हैं कि नहीं 31 मिनट बैठना है। The appointment was for 12:30, क्योंकि अपॉइंटमेंट जो है सो 12:30 बजे का है और that means अभी 12 बजने में 1 मिनट बाकी है, इसलिए Ausable ने हिसाब ठीक से लगा दिया कि अभी आपको 31 मिनट इंतजार करना है। I wish I knew how you learn about the report Max, कह रहे हैं काश मुझे पता चल जाता कि तुझे मेरे इस report के बारे में पता कैसे चला कि मेरे पास कोई report है। The little spy smiled evilly and we wish we knew how your people got the report. और वो जो Max है दूसरा स्पाई जासूस, वो बड़ी दुष्टता से हंसता है और कहते हैं और we wish and we wish मतलब और हम चाहते हैं काश हमें पता होता कि तुम्हारे लोगों को ये report मिल कैसे गया, उनने हासिल कैसे कर ली। But no harm has been done, पर अभी कुछ बिगड़ा नहीं है। I will get it back tonight. What is that, who is at the door. So कह रहे हैं कोई बात नहीं, मैं आज रात ही अभी इससे वापस लूँगा। कि तभी उनको कुछ लगता है, Max बोल रहे हैं कि ये क्या है, दरवाजे पे कौन है। So Fowler jump at the sudden knocking at the door, और उसी टाइम में फॉलर जो है जो Ausable के पास खड़े हैं राइटर, वो अचानक से कूद पड़ते हैं क्योंकि अचानक से दरवाजे पे यहाँ बात चल ही रही है, एक सीरियस है मिस्टीरियस कि दरवाजे पे नॉक होता है, तो फॉलर थोड़ा सा जंप हो जाते हैं। Ausable जस्ट स्माइल, और Ausable बड़े आराम से मुस्कुराता है।
That will be the police, वो पुलिस होगा। He said, उन्होंने कहा, I thought that such an important paper as the one we are waiting for should have a little extra protection. कह रहे हैं कि मैंने ऐसा सोचा था कि इतना महत्व पेपर जिसका हम लोग अभी इंतज़ार कर रहे हैं आने वाला है, उसके लिए कुछ प्रोटेक्शन एक्स्ट्रा होना चाहिए। So I told them to check on me to make sure everything was all right. इसलिए मैंने पुलिस को बोल दिया था कि बीच बीच में आके आश्वस्त होते रहना कि सब कुछ ठीक है, कुछ गड़बड़ तो नहीं है मेरे साथ। सो मैंने पुलिस को बोल दिया था। Max bit his lips nervously. Max तो अपना होंठ काट के रह गया बड़ी nervous. The knocking was repeated. So दरवाजे पे खटखटाहट दोबारा से हुई। What will you do now Max, Ausable said. Ausable ने उससे पूछा अब क्या करेगा Max, पिस्तौल लेके तू मेरे सामने खड़ा है, पुलिस आ रही है। If I do not answer the door they will enter anyway. और अगर मैं डोर को अभी जवाब नहीं भी दूंगा तब भी वो अंदर तो आ ही जाएंगे पुलिस वाले। The door is unlocked, दरवाज़ा खुला हुआ है, ताला हमने मारी नहीं अभी। And they will not hesitate to shoot you. और वो पुलिस है और तुम्हारे हाथ में पिस्तौल ताना हुआ, तुम्हारे पॉइंट पर हम दो आदमी को देखेगा, वो तुमसे पूछने नहीं लगेगा कौन है, वो आते ही तुमको शूट करेगा। तो अब बता क्या करना है। Max face was black with anger as he backed swiftly towards the window. इसका चेहरा तो Max का काला पड़ गया कि अब क्या करना, वाकई पुलिस आ गई है। सो उन्होंने तुरंत वो जो विंडो था जिसके नीचे अभी अभी उन्होंने बोला है कि वो है बालकनी है, उसकी तरफ ये आगे उधर की तरफ बढ़ गया, पर उधर घूम नहीं सकता ना, गन पॉइंट पे भी इसको रखा है, तो बॉडी इधर जा रही है और शरीर मुड़ा हुआ है उसके तरफ कि गन पॉइंट पर दोनों को भी संभालना है। Towards the window he swung a leg over the sill. एक पैर को उन्होंने स्विंग करके जो खिड़की का सील होता है उसके आगे उस साइड में बढ़ा दिया। आप बगल वाले पेज पे फोटो भी देख सकते हैं, बस वही सीन है कि एक लेग उन्होंने खिड़की से बाहर कर दिया है और मुड़ा हुआ है पीछे के तरफ, गन इन दोनों के तरफ कर रखा है, और कहते हुए कि send them away he warned, चेताया कि ये पुलिस वाला जो है उसको चलता कर दो वापस। I will wait in the balcony, मैं बालकोनी में वेट करता हूँ, पर वहाँ से तुम दोनों निशाने पे रहोगे। सेंड देम अवे और I will shoot and take my chance. तो कह रहे हैं या तो उनको वापस कर देना, नहीं तो मैं शूट कर दूंगा और मैं अपना मौका गंवाऊंगा नहीं, मतलब जो मौके मिले हैं मैं उसका फ़ायदा उठाऊंगा। The knocking at the door became louder and a voice was raised, Mister Ausable, Mister Ausable. दरवाजे पे नॉकिंग और ज़ोर से होती है और ज़ोर से वहाँ से अब आवाज़ भी आ रही है पूछते हुए कि मिस्टर Ausable, मिस्टर Ausable।
पेज यहाँ पे ख़त्म होता है, थर्ड पेज इस चैप्टर का। और अब तक की समरी क्या है? अब तक की समरी ये है कि कमरा में अंदर आके Ausable अपने चेयर पे बैठता है कि और Max के लिए वो कहता है कि ये फिर मेरे बंद कमरे में अचानक से बालकोनी से और खिड़की से घुस गया है और ये महीने में दो बार है, इस बार मैनेजमेंट को मैं छोड़ूंगा, उन्होंने बोला था बंद करूंगा, किया नहीं। और फॉलर को ये सब समझाने की कोशिश कर रहे हैं। Max को अजूबा लगा कि ये बालकोनी का तो मुझे पता ही नहीं था, मैं तो मास्टर की के थ्रू खोल के आया हूँ, अगर पता होता तो मैं इधर से आता, मास्टर की में तो रिस्क है, सामने से आप किसी का दरवाज़ा खोल रहे हैं पकड़े जा सकते हैं, सो वो अगर पता होता तो इधर से आते। इस टाइप की बात होती है कि इस बीच में कोई दरवाज़ा खटखटाता है और जब दरवाज़ा खटखटाता है तो Ausable कहते हैं कि मैंने पुलिस को पहले ही बोल दिया था कि मेरे पास इंपॉर्टेंट पेपर आने वाले हैं, तो कुछ रिस्क हो सकता है, कोई डेंजर हो सकती है, तो अब बीच बीच में आके मेरे को हालचाल पूछ के जाना। तो ये Ausable इस बात को वहाँ पे डिस्क्लोज करते हैं। अब Max घबरा जाता है कि ये पुलिस कहाँ से आ गया, मेरे हाथ में पिस्तौल है, तो अब तो मैं ही बनूंगा निशाने पे, तो अब Max के लिए खतरा है। अब ये आगे क्या होता है, चलिए नेक्स्ट पेज पे। Okay, keeping his body twisted so that his gun still covered the fat man and his guest, the man at the window grasped the frame with his free hand to support himself. अब क्या है कि गन पॉइंट पे वो दोनों को लेते हुए, जैसे कि आप फोटो में देखेंगे, वो दोनों ना वो क्या हुआ कि एक हाथ से खिड़की का फ्रेम पकड़ता है अपने बॉडी को बैलेंस करने के लिए, और इस गेस्ट और Ausable को गन पॉइंट पे भी ले रखा है, तो थोड़ा सा बॉडी को पीछे की तरफ घुमाया हुआ भी है और खिड़की के फ्रेम को पकड़ता है। Then he swung his other leg up and over the window sill, और फिर वो पकड़ के अपने बैलेंस को हाथ पे उठाता है बॉडी के, और दूसरा पैर भी उठा के खिड़की के उस पार स्विंग करके ले जाता है दूसरा पैर भी। The door knob turned, उसी टाइम में डोर का नॉब घूमता है दूसरी तरफ। Swiftly Max pushed with his left hand to free himself from the sill and drop to the balcony. और तभी इधर खुल रहा है नॉब और उधर बड़ी तेजी से Max ने अपने हाथ को झटके के साथ उस फ्रेम को जो पकड़ा हुआ था उसको छोड़ा और अपने आप को आगे की तरफ झटका देता है ताकि वो बालकोनी में कूद जाए, और वहाँ से वो जंप लगा देता है, ड्रॉप। He screamed once shrilly, और वहाँ से चीख निकल जाती है, जैसे वो कुछ भेद देने वाली जो चीख, श्रिल मतलब होते हैं जैसे पेनिट्रेटिंग कोई आवाज़, सो एक चीख निकल के रह जाती है जब वो बालकोनी में लगाता है। The door opened and a waiter stood there with a tray, a bottle and two glasses.
और दरवाज़ा तब तक खुल के एक वेटर आता है, उसके हाथ में ट्रे होता है, एक बोतल होता है और दो ग्लास होता है, जो एक्सपेक्टेड है कि वो पुलिस है, Max को बोला गया था। So here is the drink you ordered for when you return. So वो वेटर कहता है इनसे कि ये हैं आपके ऑर्डर जो आप वापसी में दे के गए थे। He said and set the tray on the table, deftly uncorked the bottle and left the room. So tray को टेबल पे रखता है, बोतल को अनकॉर्क खोल देता है बड़ी होशियारी से और कमरे से चला जाता है waiter. White faced Fowler stared after him. Fowler का तो चेहरा बिल्कुल सफ़ेद पड़ जाता है, वो घूरता है उसके पीछे, वो जो वेटर वापस जा रहा है, और फिर Ausable की तरफ देखता है और हकला जाता है, बट स्टैमर्ड, हकला के मतलब उसको ये लगता है the police, मतलब पुलिस कहाँ है। सो फॉलर को ये लगता है कि बाहर तो अब तक गोली क्यों नहीं चली, कि वो पुलिस के बजाय वो वेटर अंदर आया, बोतल रख के चला गया, अब तक तो गोली से हम लोगों को शूट कर देना था, तो इसका तो दिमाग उड़ा हुआ कि अब गोली चली तब गोली चला, वो अंधेरे में दिख तो रहा नहीं। सो ये हकला के Ausable को पूछता है कि पुलिस कहाँ है। There were no police, Ausable sighed, only Henry whom I was expecting. कह रहे हैं कि यहाँ कोई पुलिस वुलिस नहीं है। बड़े आह भर के उसने Ausable ने कहा कोई पुलिस वुलिस नहीं है, ये सिर्फ हेनरी है, मैंने ही इसको बोला था तो मैं इसी का अनुमान कर रहा था वो आएगा। फिर फॉलर कह रहे हैं but wasn't the man out on the balcony, Fowler began. पर वो आदमी जो बालकोनी के में बाहर खड़ा है बंदूक पे, उसका क्या? सो बड़ा आश्चर्य से पूछ रहा है। और नो सेड Ausable, बोला नहीं, he won't return, वो अब वापस नहीं आएगा। You see my young friend, there is no balcony. कह रहे हैं कि अब वो वापस आने वाला नहीं है, तुम्हें पता है वहाँ कोई बालकोनी नहीं है। अब अगर बालकोनी नहीं है तो 6 मंजिल से खिड़की से किसी ने जंप लगा दी। You expect कि अब उस Max का क्या हुआ होगा। तो ये है कहानी the end. हाँ, इसमें सिर्फ इतनी आप सीखने को मिल सकता है कि कैसे किसी को आउटविट अपनी बुद्धि से कैसे स्मार्टली चकमा दे के उसने निजात पाई, अदरवाइज वो Max के गन पॉइंट पे इनका report जा सकता था। तो ये है secret agent का दिमाग, प्रेजेंस ऑफ माइंड, और इसीलिए वो कोई secret agent बनता है। बस इतना सा मोरल है और इतनी सी ये स्टोरी है। Thank you.
हमारा वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल्स को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन दबाने से आपको नए वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। बेहतर अध्ययन के लिए EseUp का मोबाइल ऐप डाउनलोड करें। EseUp के साथ जुड़े रहने के लिए हमसे Facebook, Twitter और Instagram पर भी जुड़ें। हमारे वीडियोस आपको ऐसे ही मिलते रहेंगे। धन्यवाद।